मेरे प्रिय लोगों मसी इश्यू के पवित्र नाम से आज के दिन आप सभी लोगों को बहुत ही खुशी के साथ प्यार के साथ बदाई देना चाहता हूं हम सब लोग एक दूसरे से मिल जो पा रहे हैं वही बहुत बड़ा अनुग्र है प्रति दिन जब हम शुरू करते हैं इश्यू मसी के साथ हमें शुरू करना चाहिए उसी के साथ हमें खतम करना चाहिए बिस्तर पर जाना चाहिए आज की दिनों में बहुत सारी परेशानियों को सुन पा रहे हैं, देख पा रहे हैं बहुत सारी समस्याओं को हम देख पाते हैं, उसका विरुद करते हैं कुछ चीजों को ऐसा देखते हैं कि बंदे हुए हैं, हम देख पा रहे हैं पर जब लगातार एक ही वचन को लेकर मैं प्रचार कर रहा हूँ, उसमें से हर एक शब्द को लेकर मैं बात कर रहा हूँ, पर मैं शुर के आत्मा ने मुझे प्रेर ना दी कि मैं ऐसा करूँ, आज यशया एक सटमा अधियाई पहला वचन, प्रभु यहोवा का आत्मा मुझ पर है क्योंकि यहोवा ने सुसमचार सुनाने के लिए मेरा अभिशे किया और मुझे इसलिए बेजा कि खेदित मनों को शांती दूँ और बंधूओं के लिए स्वतंतरता का आज जो बताने बाला हूँ वचन है और कैदियों के लिए छुटकार का प्रचार करूँ, कैदि कि आदत या एक चैन स्मोकर हूँ, स्मोकिंग हैबिट मुझे मैं है, वह एक बैड हैबिट है, या फिर अक्सर मैं बहुत जूट बोल देता हूँ, वह एक बहुत बुरी गुण है, अगर गुस्सा आ जाए तो तुरंत अपनी पत्नी को मैं मार देता हूँ, ऐसे किसी ना क इस चीज़ में क्या बंदे हुए हो, या फिर बहुत दिनों से करजे, कश्ट, जब देखो घर में शांती नहीं है, क्या आप ऐसे इन चीज़ों में बंदे हुए हो, ऐसे बंदे हो कि जैसे कोई रसी से बंदा हुआ हो, आप ही के लिए परमेश राज बात कर रहा है, अच या बंदे हुए हो को कैद से छुटकारा देने वाला अभिशेक वो बहुत जरूरी है, आज अब बंदे हुए हो, आपको छुटकारा करने वाला है, वे बिलकुल रसीों को खोलने वाला, अगर परमेश राजा के ये तो कैसा होगा? एक भार प्रभु जब परमेश्वर के भवन में गया तो वहाँ पर 18 साल से एक स्त्री कुबडी स्त्री थी तुरंत इशू सो देखकर कहता है 18 साल से दुष्ट आत्मा ने इसे बंदा हुआ है तो स्त्री जो है सीधी नहीं हो सकती थी सभी सोचने लगे कि वह उसके रीड की हड़ी में कोई समस्या है पर बात यह है कि उसमें एक दुष्ट आत्मा थी मैं कहता हूँ आज इशू के नाम से कहता हूँ निराश मत होईए इस बचन को ऐसी पकड़ लीजिए ये शया 61 अध्याए पहले बचन में खैदियों को छुटकारा करने वाला यहोवा परमेश्वर मेरे सभी बंदोनों को तु तोड़ने वाला है इसले तरह धन्यवाद हो ऐसा कहकर बोलिए मेरे प्रभू परमेश्वर प्यारे प्रभू चाहे जो भी समस्याएं तेरे बच्चे आज फसे हुए हो शैतान की समस्याएं चादू टोने ये परिवार कभी सम्रुद्धी न पाए आशिश बनकर न रहे बच्चे न रहे अगली संतती न आए ऐसी जो कोई भी समस्याएं तेरे बच्चे फसे हुए हो इश्यू मसी के अधिकार भरे नाम से उस बंधन को अभी तो डालते हैं अभी बंधनों को खोल डालते हैं प्रभू परातना सुना इसले तरह धनिवाद हो प्रभू Praise God, परमेश्वर की महिमा हो परमेश्वर की महिमा हो इश्यू मसी के नाम से, आमेन मेरे प्रियल लोग हो आपके सारे बंधन तूटने लगे हैं ठीक है अगर आज परमेश्वर ने आप से बात किया है तो आप मेरे साथ मिलकर तमिल में, इंग्लिश में, हिंदी में आप अपनी सला हमें दे सकते हैं, प्रेयर पॉइंट्स आप भेज सकते हो हिंदी जो जानते हैं हिंदी में, हिंदी जो जानते हैं हिंदी में हम उनको जवाब देंगे जो अंग्रेजी में लिखेंगे, अंग्रेजी में हम उनको जवाब देंगे तमिल में जो लिखते हैं, तमिल में हम उनको जवाब देंगे, ठीक है परमेश्वर का अनुगरे आपके साथ रहे आपको संभालता रहे परमेश्वर का हाथ आपके साथ रहे अगर आप एमेल के द्वारा हमें संपर करें तो हमें बहुत खोशी होगी gpsrobinson at hotmail.com उस email में अगर आप संपर करें तो हमें बहुत खुशी होगी पर मेशवर का अनुगर आपको संभालता रहे फिर मिलेंगे God bless you हमारा email gpsrobinson at hotmail.com और मेश्वर आपको आशिष दे